वाट्स अफ दोस्तो मेरा नमें इशान और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल इशान टेक वर्ल्ड पे तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत ही जरूरी चीज जियो से रिलेटेड तो जिया दोस्तो आपने थम्लेल और टैटल मैं पढ़ लिया होगा मैं आपको समझाने वाला हूँ जियो के नए प्लांस तो रिसेंटली जो ना दोस्तो जियो ने अल-इन-वन प्लांस को लांच किया है तो डेफिनिटली जादा तर लोगों को जो ना उसको समझने में प्रॉब्लम हो रही है तो इस वीडियो में प्लांस को समझना है ताकि आगे चलके प्रॉपर रिचार्च आप अपने अकाउंट पर कर सके तो चलिए दोस्तों फिर शुरू करता हूं वीडियो को और प्लीज वीडियो को आखिर तक देखिए तो विडाट फूर्दर अडू लेट्स केट स्टारेड दोस्तों वीडि चलिए आप उसको पर करेंगे तो आपको हमारे चल्ल पर आपडेट नहीं मिल पाएंगे और आपको नोटिफिकेशन्स आउन करतेजिए प्लीज मैं आप से रिप्लेश्ट करोंगा ताकि टैमली पर आपको हमारे चलेल के अपडेट इस तरह किसे मिल सके और आप भी जोना प्लाने जैसे के 399 था 349 था वो प्लान करने के बाद में उसके उपर से आपको आयूसी का टॉप भी करना था आयूसी की बारे में अगर आपको नहीं मालूम है तो डीटेल में वीडियो बनाया हूँ आप मेरे वीडियो सेक्शन में जाके चेक कर लीजिए यहां पर भी आप आपको बताऊंगा तो आपको टॉप करना रहता था टेंट रुपीज का टॉपीज का फिफ्टी रुपीज का वो मैक्सिमम टॉप जो था वह थाउजन रुपीज सकता अब उसमें होता था दोस्तों कि आपको मॉनेटरी बैलेंस मिल जाये करता था ताकि आप उसको अपने लांच किये वह एकदम मतलब सारे बैनेफिट्स एक ही प्लान में दे दिये हैं अब पहले क्याता दोस्तों के जीओ के प्लान की तीन कैटेगरी थी सबसे पहली काटेगरी थी और नेटवक कॉलिंग भी जो दूसरी कैटेगरी थी वह सिर्फ रिचार्ज प्लान की जिसमें आपको जीओ टू अधर नेटवक कॉलिंग नहीं मिलते थे आप खाली रिचार्ज करेंगे लाइक 149 का 399 का तो उसमें आपको अधर कॉलिंग के लिए बेनेफिट नहीं मिलता था आपको सिफ डेटा एसमस मिलता था जो भी है या जीओ जीओ कॉलिंग मिलता ना तीसरा प्लाइन था दोस्तों वो थे सारे टॉप अप रिचार्ज जो 10 रुपे से स्टार्ट होते थे और थाउजन रुपीस तक जाते थे जिसमें आप रिचार्ज करते थे तो आपको टॉप अप मिलता था उसमें वालिटरी बैलांस मिलता था ताकि आप उसको इसको मिल जाते हैं सारे वेनिफिट का मतलब है आपको उवेसली वैलिडिटि तो मीली रही है मिनिममम तुईटियट डेज अगर रिचार्ज करते तो साथी में आपको पर डेड का जीवी डेटा भी मिलता है वन जीबी टूची जीवी जीवी जो भी रिचार्ज आप प्लान ले नए प्लाइन के बारे में अगर मैं आपसे बात करूंगा तो इसमें मिनिमम्म प्लाइन जो है ना वह 1.99 रुपीस का एक एक एक्जामपल देके मैं आपको समझाने की कोशिच करता हूं तो तो 28 देज की वैलेडी मिलती है और सबसे अची बात यह किसमें आपको 1000 मिनिट्स आयू सी मिलते है मतलब आपको अगर अगर अधर नेटवर्क पे कॉल करना है तो इसमें आपको 1000 आयू सी मिलते है इसी सबसे दोस्तों अगर आप प्लान की रेंज को बढ़ाते जाएंगे तो आपके जो पर डेटा है वो भी भड़ता जाता है और आपके आयू सी मिनिट्स जो है वो भी भड़ते जाते हैं सी सबसे दोस्तों अगर मैं आपको बताऊंगा 12 मंत के प्लान में मतलब जो प्लान आपको एक साल की वैलेडी देता है जैसे पिछला वाला प्लान ता जो 1600 सम मिलते हैं बात करने के लिए अधर नेट्वर्क के लिए 12,000 मतलब एक साल के लिए तो एक बार अगर आप रिचार्ज कर दोगे तो एक साल तक की छुटी अब दोस्तों जिसने पहले 1699 का रिचार्ज कर दिया है तो बेनिफित है उसको लेकिन दोस्तों उसके उसाब से क्या तो इसलिए मैं आपको समझाता है तो अच्छे तरीके से कुछ affordable plans का section है अब affordable plans में दोस्तों आपको सिर्फ तीनी option मिलते है जिसमें सबसे कम बला option है 129 रुपीज का इसमें दोस्तों क्या होगा यह plan जो वो भी 28 disc तक ही valid रहेगा लेकिन इसमें आपको 2GB data मिलता है अब दो 28 दिन के अंदर 2GB यूज कर लिए तो उसके बाद में फिर आपको data booster pack कराना पड़ेगा आपको फिर daily basis पर data renew नहीं होगा और 198 plan में 1.5GB daily basis पर renew होता जाएगा तो यह फर्क है दोस्तों इन दोनों में साथवे voice minutes के अगर मैं आपसे बात करूंगा तो 129 में में आपको 1000 minutes मिल मिलते हैं बात करने के लिए और जैसके बने आप से कहा कि one month की वैलिटी मिलती है मतलग 28 days की मिलती है तो जबी भी आप जियो की website या माई जियो पे जाएंगे तो वहां पर आप देखेंगे affordable plans तो आप उसको देखके confused मत हो जाना कि आपको daily basis पर यह data मिल रहा है आपको पू पूरे 84 दिन तक यूज करना है daily basis पर नहीं है और वहीं पर अगर आप रिचार्च करेंगे 1299 को तो उसमें आपको 24 जी भी गडिटा मिल जाएगा जो आपको पूरे 365 देश तक मतलब पूरे एक साल के लिए आपको यूज करना है और उसके बाद में वो daily basis पर रेनियू नह करना देता था अब जंजटी पूरा हटा दिया जियो ने अब यही जो है ना दोस्तों सामने आपके एकदम easy और simple करके आपको all-in-one plans की details जियो ने सामने रख दिये अब दोस्तों जियो ने क्या कर रहा है पिसले plan के comparison में अपने plans के rate तो बढ़ाए है लेकिन अगर आप इन नेटवर्क से compare करेंगे तो मैं एक छोटी सी comparison आपको देता हूं 199 का recharge जो आप जियो में करते हैं इसमें आपको 1.5 मिलता है यह सारे ही benefits में अगर आपको चाहिए Vodafone में या idea में या तो फिर अगर आपको यह एटल में benefit चीए तो Vodafone idea का recharge 248 का recharge है और अगर आप एटल मे सेम benefits लेंगे तो उसमें 249 का recharge तो फर्क हो जाता है जो benefit आपको जियो में 199 के plan में मिल रहे है वो benefit आपको एटल Vodafone idea में 248 और 249 में मिल रहे हैं तो फिर भी दोस्तों बढ़े हैं लेकिन फिर भी दोस्तों जियो में फिर भी cheaper plans है तो इसलिए मैं आप से बोला कि मैं एड नहीं कर रहा हूं जो फैक्ट है वह चीज़ बता रहा हूं यह तो हो गई पूरे plan की details किस तरीके से आपको plan को समझना है और किस तरीके दोना आपको अपने account पर उसको recharge करना है यहां पर दोस्तों आपका सवाल उटके आएगा जो मैंने बीच में वहले वीडियो में कहा थ जब सारी benefits मुझे एक ही plan में मिल रहे है तो फिर जियो ने आयूसी टॉपप क्यों रखा है अब दोस्तों यहां पर यह चीज़े कि कोई भी plan जब आप करोगे तो उसमें एक particular minutes मिल जाते है फॉर एक्जाम्बल अगर आप 199 का recharge करते हो तो उसमें आपको 1000 minutes का top time मिल जाता है मतलब 1000 minutes other network पे बात करने के लिए लेकिन क्या हो कि अगर आप यह 1000 minutes जो आपको 28 दिन मिल रहे है उसी में आप पूरे utilize कर लो उसके बाद में क्या होगा उसके बाद में क्या आप other network पे call नहीं कर पाएंगे ऐसा नहीं है तो इसलिए जियो ने फिर यह option रखा है कि एक बार ज सक जाता है तो आपके use के हिसाब से आप top-up recharge मार सकते हो और वहां से जो यह ना फिर बाकी जो छे पैसा पर minute IOC के चार्जिसे वो डिड़क्ट होना शुरू हो जाएंगे तो इसलिए दोस्तों जियो ने top-up recharge रखे हैं तो I hope दोस्तों very much clear to you जो भी recharge से related बाते हैं और जो भ for you Instagram पर दोस्तों आप मुझे follow कर सकते हो लिंक में डिस्केशन में देगा direct link आपको यहां पर दोस्तों आ रहा होगा direct link वहां पर जो ना डिरेकली मुझे follow कर सकते हो Instagram पर जाके और दोस्तों मैं आपको guarantee लिके देता हूँ कि इतनी डीटेल आपको कोई भी दूसरे वीडियो आपसे अगले वीडियो में जै हिंद